So hey students, my name is Surbhi Tiwari, welcome to Step Up Academy. और आज का ये जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि कहने को तो है बहुत छोटा सा टॉपिक, लेकिन इससे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स है ना वो अच्छे अच्छों की थोड़ी सी वाट लगा देते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक इस लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन का, जो कि है lateral inversion. अब lateral inversion क्या होता है? आप अपने घर में तैयार होते हैं, आप मिरर के सामने बहुत अच्छे से हीरो बनते हैं, अपने आप को देखते हैं, तो आप ये देखते हो कि जब आप अपना राइट हैंड उठाते हैं तो आपको राइट की जगह लेफ्ट अपीयर होता है, लेफ्ट उठाते हैं तो राइट अपीयर होता है। इसी को ही हम कहते हैं lateral inversion. ओके, तो एक्चुअल में तो क्योंकि वहाँ पर बन रही है वर्चुअल इमेज, तो कोई भी चीज़ रियल वहाँ पर नहीं है, लेकिन जब आपका लेफ्ट राइट अपीयर हो और राइट लेफ्ट अपीयर हो तो इस अपर ये जो अपीयर होने वाली चीज़ है उसी को ही आप lateral inversion कहते हो। Lateral inversion सिर्फ और सिर्फ लाइट के रिफ्लेक्शन के कारण ही होता है। ओके, एंड दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि lateral inversion वर्ड्स के साथ होता है। जैसे कि आपने कुछ अल्फ़ाबेट्स देखे होंगे तो वो अल्फ़ाबेट भी आपको मिरर के अंदर उल्टे नज़र आते हैं, तो इन्हें इसे ही हम lateral inversion कहते हैं। और जो इमेज क्रिएट होती है उसे हम लेटरली इन्वर्टेड कहते हैं। सो डेफिनेशन पर की अगर बात करें तो the apparent reversal of the mirror images left and right when compared with object. Okay, जब आप ऑब्जेक्ट के साथ इमेज को कंपेयर करते हैं और लेफ्ट राइट और राइट लेफ्ट अपीयर होता है तो उसे हम कहते हैं lateral inversion. Lateral inversion आपने जैसा मैंने अभी कहा, जब भी आप रेडी होते हैं तो आपने देखा होगा कि आप लेफ्ट को राइट देखते हो, राइट को लेफ्ट देखते हो। और इस lateral inversion के बहुत सारे एप्लीकेशंस भी हैं। जैसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है एम्बुलेंस पर। आपने देखा होगा कि पीछे से अगर कोई गाड़ी आ रही है, कोई व्हीकल आ रहा है और उसमें वर्ड्स सीधे लिखे हुए हैं तो वो आपको आपके साइड व्यू मिरर में उल्टे नज़र आते हैं। मतलब कि साइड व्यू मिरर कौन सा होता है? आपका कॉन्वेक्स मिरर होता है। कॉन्वेक्स मिरर में क्योंकि भाई मिरर तो मिरर है, उसमें आपको वर्ड्स कैसे दिखाई देंगे? उल्टे दिखाई देंगे। तो कोई इंपॉर्टेंट व्हीकल अगर आ रहा है जो कि इमरजेंसी व्हीकल है जैसे एम्बुलेंस, तो एम्बुलेंस के ऊपर इसलिए हमेशा उल्टे लेटर्स लिखे जाते हैं ताकि जो भी सामने वाला व्यक्ति कार चला रहा है, गाड़ी चला रहा है, वो जैसे ही उस एम्बुलेंस को देखे अपने व्हीकल को साइड कर ले, क्योंकि उसे उसके मिरर में वहाँ लिखे हुए उल्टे वर्ड सीधे नजर आएंगे। तो मिरर उल्टे को सीधा, सीधे को उल्टा कर देता है, ये भी आपको याद रखना है और इसे ही हम lateral inversion कहते हैं। अब मैं वर्ड्स की अगर बात करूँ तो आपने देखा होगा कि कुछ वर्ड्स जैसे हैं वैसे ही दिखते हैं और जो आ, कुछ वर्ड्स उल्टे नजर आते हैं, तो इन्हें सिमेट्रिकल वर्ड्स कहते हैं, क्योंकि उनकी सिमेट्री कुछ इस तरह से है कि इन्वर्जन होने के बाद भी, रिफ्लेक्शन के बाद भी वो वैसे ही दिखाई देते हैं। कैसे? चलो इस चीज़ को जानते हैं। सबसे पहले मान लीजिए कि आपके पास है लेटर एल। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि आपको इसका lateral inversion या ये देखना है कि इसका मिरर इमेज कैसे बनेगा, तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। वर्ड्स के लिए आपको क्या करना है, कोई भी तीन पॉइंट बना लीजिए, तीन पॉइंट या फिर जितने भी पॉइंट्स बन रहे हैं।
जैसे एक पॉइंट यहाँ मैं बना देती हूँ, एक पॉइंट यहाँ बना देती हूँ। अब मैंने क्या किया, इसे मैंने नाम दे दिया one two three. One two three क्यों दिया? तो जो मिरर के सबसे ज़्यादा पास हो उस पॉइंट को आपको पहला नंबर देना है। तो क्योंकि एल लेटर का सबसे ये वाला पोर्शन सबसे करीब है, इसलिए हमने इसे वन दिया, उसके बाद टू, फिर ये थ्री। ठीक है, टू और थ्री वैसे एक ही पोजीशन पर है, तो आप इसे टू और टू डैश भी लिख सकते हो। तो क्योंकि वन नंबर इसका, इसका मतलब ये है कि सबसे पहले कौन बनेगा, वन ही बनेगा। ये देखिए, कहने का मतलब ये है कि जब आप एल लेटर को, अगर ये इतना कंफ्यूजन नहीं भी रखना है, सिंपल अगर मैं पॉइंट्स भी बनाऊं तो देखिएगा कि अगर मैं इस एल लेटर को मिरर के सामने रखती हूँ तो सबसे पहले मिरर के सामने जो सबसे पहला होता है उसकी इमेज ये क्रिएट करता है। तो सबसे पहले किसकी इमेज क्रिएट होगी, इस पॉइंट की। तो ये पॉइंट कहाँ है, यहाँ पर है। फिर नेक्स्ट किसकी इमेज क्रिएट होगी, इस पॉइंट की, और फिर इस पॉइंट की, मतलब इन दोनों की पॉइंट्स की साथ में इमेज क्रिएट होगी। अगर यहाँ पर क्योंकि बना हुआ है, अगर मैं आपको यहाँ समझाऊँ, मान लीजिए लिखा हुआ है लेटर एल और इसकी इमेज मुझे देखनी है, तो ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, तो सबसे पहला जो करीब होता है सबसे पहले उसकी इमेज बनेगी। तो सबसे पहले कौन है, यही पॉइंट है। उसके बाद कौन सा पॉइंट है, इसके पीछे वाला पॉइंट है, ये रहा। इसके बाद ये वाला पॉइंट। तो मिरर इमेज देखिए कैसी बन रही है, कुछ इस तरह से, है ना। अब मान लीजिए कि मैंने इसके सामने बी को लिखा हुआ है, कौन सा लेटर लिखा हुआ है, बी, ठीक है। अब मान लीजिए कि सबसे पहले ये पॉइंट है, फिर ये, ठीक है, उसके बाद एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट ये। अब आप मुझे खुद सोच के थोड़ा सा बता सकते हो तो बताइए, या फिर खुद दिमाग लगाइए कि सबसे पहला क्योंकि ये पॉइंट है तो ये क्रिएट हो जाएगा, फिर उसके बाद ये क्रिएट होगा और देन उसके बाद ये। तो इन तीनों पॉइंट से मिलकर के क्या बना हुआ था, ये बना हुआ था, तो मैंने यहाँ बना दिया। इसके बाद इस पॉइंट को बना देंगे, इसके बाद इस पॉइंट को बना देंगे, ठीक है, मतलब इस पॉइंट को थोड़ा सा करीब बना देते हैं, ओके। तो आप देख सकते हैं कि बी आपको लेटर कैसा दिखाई दे रहा है, उल्टा दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि इसका रिफ्लेक्शन मिरर के सामने जो चीज़ पहले होती है उससे लाइट पहले पास होगी और उस रिफ्लेक्शन की वजह से उसका वो पार्ट सबसे पहले नजर आएगा। अब अगर मैं बात करूँ लेटर वी की, तो वी लेटर ऐसा है, कैसा है, सिमेट्रिकल है। आप उसे उल्टा करो सीधा करो, अगर मैं वी का आपको एक खिलौने वाला होता है टॉय वाला वी अगर मैं आपको पकड़ा दूं तो आप उसे उल्टा सीधा करके देखोगे तो वो आपको हमेशा वी ही नजर आएगा। उसी तरीके से यहाँ पर, क्योंकि इसका मतलब कि वो क्या है, एक सिमेट्रिकल वर्ड है। अब मैंने इसमें थ्री डॉट्स लगाए तो पहला ये बनेगा, फिर उसके बाद ये बनेगा और इसके बाद थर्ड पोजीशन पर कौन सा आपका क्रिएट होगा, ये वाला। जब मैं इन सारी चीज़ों को बनाऊंगी तो कैसा लेटर मिलेगा मुझे, वी ही मिलेगा। अब हम बात करते हैं और किसी लेटर की, मान लीजिए जे, जे लेटर, जे लेटर की अगर मैं बात करूं तो एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट है। सबसे पहला ये पॉइंट बनेगा, देन उसके बाद सेकंड नंबर पर ये बनेगा एंड देन उसके बाद यहाँ पर ये पॉइंट बनेगा। तो देखिए जे, जे जो लेटर है ये आपको इस तरह से अपोजिट दिखाई देगा। तो आप समझ गए कि कैसे lateral inversion होता है। तो क्योंकि जो सबसे पहले मिरर के सामने है पहले उसका रिफ्लेक्शन इस पर बनेगा और इसी वजह से जो लेटर्स हैं ये उल्टे नजर आते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब ये तो आपके lateral inversion लेटर्स के साथ में है।
अब आपकी जो इमेज है, ठीक है, आपकी जो क्लॉक है वो भी कैसे दिखाई देती है? अगर मान लीजिए कि आपकी जो रियल इमेज है, आपकी घड़ी जो है वो 10 बजा रही है, है ना, लेकिन जब आप इसको प्लेन मिरर के सामने रखेंगे तो ये कैसा दिखाई देगा? क्योंकि वो लेटरली इन्वर्टेड हो जाएगी और जस्ट ये जो आपको घड़ी के हैंड्स हैं वो जस्ट अपोजिट हो जाएँगे और उसमें आपको क्या नजर आएगा कि वहाँ कितना बज रहा है। उल्टा कर दूं मैं तो देखो, अगर घड़ी की मिरर इमेज बनाऊंगी, ठीक है, तो ये जो कांटा है ये मुझे कहाँ नजर आएगा? टू की तरफ नजर आएगा। ओके, हालांकि ये जो नंबर्स हैं, है ना, ये जो नंबर्स हैं आपके वो भी रिवर्स हो जाएंगे, बट समझने के लिए अभी मैंने सिर्फ इतना ही लिखा हुआ है। लेकिन ज़रा इमेजिन करिए कि आपके पास कौन सी वाली क्लॉक है जिसमें थोड़ी स्टाइलिश सी क्लॉक होती है, सिर्फ, अ, पॉइंट्स बने होते हैं और आपके कोई भी नंबर नहीं लिखे होते हैं। तो उस केस में अगर घड़ी में बज रहे हैं दो, ठीक है, तो वो आपको कितना बजती हुई दिखाई देगी? आपको लगेगा अगर आप मिरर में देखेंगे तो बजेगा दस, है ना, ऐसा आपको नजर आता है, उल्टा हो जाता है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे कि मान लीजिए कि घड़ी की या वॉच की रियल इमेज टेन ओ क्लॉक का टाइम दिखा रही है, तो उसकी इमेज कौन सा टाइम दिखाएगी, ये आपको बताना है। तो इसके लिए एक ट्रिक है, क्योंकि देखिए अगर मैं बात करूं दस की और दो की, तो यहाँ पर डिफरेंस कितने का आ रहा है? टोटल बारह घंटे का डिफरेंस आ रहा है। मतलब जब मैं बारह घंटे का, अ, इसमें ऐड करूंगी तब जाकर के क्या होगा, मुझे दो बजता हुआ नजर आएगा। तो हमें क्या करना है कि अगर कोई भी क्वेश्चन हो उससे आपको कुछ ऐसे नंबर्स मैं बता रही हूँ जिसमें से आपको इसे माइनस करना है। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि एक घड़ी में फोर फोर्टी एट दिख रहा है, ठीक है, तो इसकी मिरर इमेज आपको बतानी है, तो आपको कुछ नहीं कर देना है, इसे इलेवन सिक्सटी से माइनस कर देना है। क्योंकि हमें क्या करना है, हमें अगर घड़ी में चार, अ, फोर फोर्टी एट हो रहा है तो इसका जस्ट अपोजिट मुझे दूसरी घड़ी में दिखाई देगा। तो इसके लिए मतलब कि मुझे क्या करना है, बारह घंटे में से इसको माइनस कर देना है, तो मुझे वो टाइम समझ में आ जाएगा। तो इलेवन सिक्सटी लिखूं या फिर ट्वेल्व लिखूं, दोनों ही बात एक है। तो अग, अगर आपको मिनट्स और आवर दोनों दिए हुए हैं तो इलेवन सिक्सटी से माइनस कर लीजिए। अगर आपको मिनट्स, आवर और सेकंड्स भी दिया हुआ है तो आपको इसे किस में से माइनस करना है, इलेवन फिफ्टी नाइन सिक्सटी में से इसे माइनस कर देना है, जिसका मतलब अगेन बारह घंटे ही है। ओके, तो अगर एक क्वेश्चन हम यहाँ पर सॉल्व करके आपको बता देते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि the time in the clock is four forty six, what is the mirror image. तो इसकी मिरर इमेज आपको बतानी है कि एक कोई घड़ी है, है ना, डिजिटल वॉच की बात नहीं की जा रही है, एक नॉर्मल आपकी जो एनालॉग घड़ी होती है उसकी बात की जा रही है कि अगर उसमें फोर फोर्टी सिक्स का टाइम दिखा रही है तो एक्चुअल में उसकी मिरर इमेज क्या होगी। तो इसे सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, जैसा मैंने आपको बताया ट्वेल्व आवर्स में मान-, अ, ट्वेल्व आवर्स से इसे माइनस कर दीजिए, क्योंकि जब आप घड़ी में ऐसे देखते हो तो आपको जस्ट इसका अपोजिट दिखाई देता है। अगर दस बज रहा है तो ये जो घड़ी का छोटा वाला आपका हैंड है वो कहाँ दिखाई देगा, इसके दूसरी साइड दिखाई देगा, just because of the mirror image. Okay.
तो ये तो हम देख के समझ गए, लेकिन जब क्वेश्चन आएगा तो हम कैसे सॉल्व करेंगे? तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, जैसा मैंने बताया कि आपको इसे 1160 से माइनस कर देना है। जैसे मैं यहाँ पर माइनस करूंगी 446, तो ये हो जाएगा आपका 4, ठीक है, 1 एंड 7, तो इसका सही आंसर होगा 714। ओके, तो आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। ओके, अब lateral inversion में हम बात करेंगे ह्यूमन इमेज की या दूसरे किसी ऑब्जेक्ट की इमेज की। तो अगर अब मैं बात करूं एक ऐसे क्वेश्चन की जिसमें मैं lateral inversion के साथ प्लेन मिरर का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी आपको समझाने वाली हूँ। देखो, आप देखते हो कि राइट लेफ्ट अपीयर होता है, लेफ्ट राइट अपीयर होता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको बताऊं कि इस बंदे का इस हाथ में इसने वॉच पहनी हुई है, अगर आपको दिख रहा है तो ठीक है, तो इसके ये वाले वॉच का जो हिस्सा है सबसे पहले ये यहाँ बनेगा। तो आप देखिए कि आपके सामने वो कैसा दिखेगा। आपके सामने अगर कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है तो उसके लिए आप क्या ये वाला हैंड क्या हो जाएगा, अगर ये इसका लेफ्ट हैंड है तो वो राइट दिखेगा। इसी तरीके से ये वाला हैंड इसके पीछे की तरफ बनेगा, मतलब कि अगर ये राइट है तो ये यहाँ जाकर के उसको लेफ्ट अपीयर होगा। तो ये तो हो गई बात lateral inversion की। लेकिन एक बहुत कॉमन क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि अगर आप एक मिरर के सामने खड़े हुए हैं, ओके, तो ऑब्वियस सी बात है अगर आप प्लेन मिरर के सामने खड़े होते हैं तो प्लेन मिरर की प्रॉपर्टी होती है कि आपकी सेम साइज का आपका, अ, वहाँ पर इमेज क्रिएट होती है। दैट मीन्स कि अगर आपकी फुल बॉडी मिरर के अंदर दिखाई दे रही है और आपकी हाइट 5 फीट है तो आपकी 5 फीट ही वहाँ पर हाइट दिखाई देने वाली है। लेकिन एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि अगर, अ, considering the symmetry and using the similar triangle property, है ना, सिमिलर ट्रायंगल प्रॉपर्टी का आपको यूज करके ये बताना होता है कि the minimum length of the mirror is exactly half the height. Okay, मतलब कि इतना बड़ा अगर सामने मैंने मिरर रख दिया और उसके सामने, आ, आपकी इमेज दिखाई दे रही है तो मैं आपसे बोलूँगी कि ये तो आपका बड़ा सा एक मिरर था, लेकिन अगर मैं बोलूँ कि इस मिरर को थोड़ा सा छोटा कर दो तो वो कौन सी मिनिमम लेंथ होगी जिसमें कि आपकी फुल बॉडी दिखाई दे जाएगी। तो उसके लिए आपको सिमिलर ट्रायंगल प्रॉपर्टी का यूज़ करना पड़ेगा और इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है वो हम देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, कैसे क्वेश्चन आएगा कि a boy of height h wants to see his full image in a plane mirror, find the minimum length of the mirror required. तो कितना छोटा मिनिमम रिक्वायर्ड लेंथ का हम एक मिरर उसके सामने रख दें कि जिससे उसकी पूरी की पूरी जो इमेज है वो उसमें दिखाई देने लग जाए। अब मान लीजिए कि ये बॉय का हेड है, ये यहाँ पर उसकी आई है और ये उसका फीट है, ठीक है, ये सामने है प्लेन मिरर। अगर मैं बात करूं रिफ्लेक्शन की तो रिफ्लेक्शन किस तरह से होगा, कई सारे रेज जाएंगी, लेकिन अगर हम बात करें आई की तो आई को ये रिफ्लेक्शन दिखेगा क्योंकि लाइट रे जिस एंगल के साथ जाएंगी उसी एंगल के साथ वापस आ जाएंगी, ठीक है। मान लीजिए इसका हेड है, ये है इसकी आई और ये है इसका फीट, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन होगा वो सेम एंगल के साथ यहाँ से इस तरह से जाएगा, ओके। तो ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है। आई में अगर ये इस तरह से मैं बनाऊं तो ये जो लाइट रे जिस एंगल के साथ जाएगी उसी एंगल के साथ वापस भी आ जाएगी, ठीक है।
तो अब रिफ्लेक्शन के थ्रू ही रिफ्लेक्टेड रे को हम वर्चुअली आगे मीट करवाते हैं और ये देखते हैं कि कैसे इमेज का फॉर्मेशन होगा। तो कौन सी लाइट रे रिफ्लेक्ट हो रही है? लाइट रे यहाँ से आई, रिफ्लेक्ट होकर के गई, तो हम रिफ्लेक्टेड रे को यहाँ से आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो ये बढ़ा दिया। उसी तरीके से ये रिफ्लेक्टेड हो रही थी तो इसे आगे बढ़ा दिया। तो यहाँ पे हो गया हेड, ये हो गया आपका फीट, और इस तरह से हमने इसे मिला दिया, ठीक है। और ये बीच में हमने इसे मिला दिया, तो थोड़ा सा आप स्केल से ड्रॉ करेंगे तो ये प्रॉपर नजर आएगा आपको। ये हो गया आई। अगर आप इसे ध्यान से देखोगे तो यहाँ एक ट्रायंगल बन रहा है, तो इसको हम प्रॉपरली दो कलर्स का यूज मैं कर रही हूँ और इसे हम बना लेते हैं। एक तो आपका ये ट्रायंगल है, ठीक है, ये बड़ा वाला ट्रायंगल है ना, एक्चुअल में दो हैं, एक नीचे भी है और एक ऊपर भी है, ठीक है। तो ये दोनों ट्रायंगल्स कैसे हैं? सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। अगर इन रेस को मैं प्रॉपरली डिजाइन करूंगी, ठीक है। और एक ट्रायंगल जो है ये अंदर की तरफ यहाँ पे बन रहा है, जो कि छोटा वाला ट्रायंगल है, ठीक है, जो कि दोनों तरफ बनेगा, नीचे भी और ऊपर भी। अब चलो फटाफट से इनके नाम दे देते हैं। मान लीजिए ये है ए और इसका नाम है बी, ठीक है। मैं इस तरह से सर्कल बना रही हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। और ये है डी, ये ई, ये पॉइंट है एफ, ये पॉइंट है जी, ओके। तो अब इस ट्रायंगल को उठाते हैं, येलो कलर के ट्रायंगल को, और यहाँ बना लेते हैं, ठीक है। ये बना लिया मैंने ये येलो कलर के ट्रायंगल को, ए बी और सी, ये हमने नाम दे दिया ए बी सी, जैसा आप यहाँ पर देख रहे हो, देख रहे हो कि नहीं, ओके। अब देखो हमें प्रूव करना है, हमें ये पता है कि हाइट जितनी आपकी व्यक्ति की जितनी हाइट होती है, जितनी भी ऑब्जेक्ट उसके सामने खड़ा हुआ है उसकी जस्ट हाफ हाइट का अगर मिरर है तो भी हमें इमेज दिखाई दी जाएगी। लेकिन इस चीज़ को हमें प्रूव करना है, तो इस चीज़ को प्रूव करने के लिए हम ये सिमिलर ट्रायंगल एंगल या ट्रायंगल की प्रॉपर्टी का यूज़ करके इसे सॉल्व कर रहे हैं, ओके। तो ये बड़ा वाला ट्रायंगल दिख रहा है बच्चों, जिसको मैंने सर्कल में लिखा है ए बी सी, ये हमने ले लिया। अब बीच में से ये छोटी वाली लाइन को भी ड्रॉ कर लेंगे, जिससे हमें एक छोटा सा ट्रायंगल और मिल जाएगा। तो ये हमें मिल गया, जिसका नाम मैंने दिया हुआ है डी ई। अब सेम ट्रायंगल जो है वो नीचे भी बन रहा है, तो मैं उसे ड्रॉ नहीं कर रही हूँ। जो सॉल्यूशन हम यहाँ करेंगे वही सॉल्यूशन आपको यहाँ भी मिल जाएगा। अब मान लीजिए कि यहाँ से ए ई और ई सी जो है ये इक्विडिस्टेंट है, ओके, इसलिए इनकी इनका जो लेंथ है वो इक्वल ले सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि ये है आपका एक्स और ये है आपका वाई। एक्स और वाई लेने का कारण क्या है, क्योंकि आप देख रहे हो कि रिफ्लेक्शन इतने पार्ट पर ही हो रहा है मिरर का, है ना, यहीं से रिफ्लेक्टेड रे को आपने आगे बढ़ाया है, इसलिए हम ये चेक करेंगे कि इसकी एक्चुअल में हाइट क्या आती है, ओके। तो इसलिए हम इस पार्ट को थोड़ा सा एम्फेसाइज कर रहे हैं। यहाँ में हमने, मैंने इसका नाम क्या दे दिया, एक्स दे दिया। अब अगर मैं सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी यहाँ पर अप्लाई करूँ तो उसके अकॉर्डिंग मैं देख सकती हूँ कि B C upon D E equals to A C upon A E. Okay, यहां से ए सी का टोटल वैल्यू की बात करें तो वो कितनी हो जाएगी, यहां से यहां तक ये हो जाएगी टू एल, है ना। तो मैं यहां से ए सी की जगह टू एल रख सकती हूँ। ए ई का कितना वैल्यू हो जाएगा, एल। बी सी को हम बी सी ही लिखे रहने देते हैं और डी ई की जगह हम लिख देते हैं एक्स। एल से एल कैंसिल और बी सी इक्वल्स टू क्या हो गया है, two x. Okay, that means कि यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये कितनी आ गई है, तो मैं इसे दूसरे कलर से लिख देती हूँ क्योंकि हमने अभी आइडेंट-, हाँ, फाइंड आउट करी है, वो कितनी वैल्यू आ गई है, टू एक्स। तो अगर ये बी सी टू एक्स है तो ये जो ई एफ है, है ना, अगर मैं इसे जब सॉल्व करूंगी तो ये जो ई एफ है वो मुझे कितना मिल जाएगा, बिल्कुल सेम इसी तरह से सॉल्व करेंगे तो E F equals to two Y, Y हो जाएगा। और अगर इस टोटल हाइट की बात करूं, मतलब कि बी एफ, ये जो टोटल हाइट है, है ना, इसकी टोटल की बात करूं तो ये क्या हो जाएगा बच्चों अपने पास, two x plus two Y हो जाएगा, जो कि किसके बराबर होगी, ऑब्वियस सी बात है प्लेन मिरर है तो जितनी ऑब्जेक्ट की हाइट है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जो ऑब्जेक्ट की हाइट है वो है आपकी एच, ठीक है, तो वो किसके बराबर हो जाएगी, इस two x plus two Y के बराबर हो जाएगी। ओके, तो यहाँ से बी एफ जो है, ठीक है, उसकी जगह अगर मैं लिखूँ टू एक्स प्लस वाई और एक्स प्लस वाई को मान लीजिए मैं एच मानती हूँ, ठीक है, और बी एफ आपके ऑब्वियस सी बात है जो ऑब्जेक्ट की हाइट है वही आपकी इमेज की हाइट आएगी, तो मान लीजिए कि अगर वो एच है तो यहाँ से टू एच, तो इस रिलेशन से मैं देख सकती हूँ कि यहाँ से एच जो कि आपकी मिरर की हाइट है वो कितनी होगी, एच बाई टू, जहाँ पर एच क्या है, ये है आपके ऑब्जेक्ट की हाइट, ठीक है, और ये एच क्या है, ये हमारे मिरर की हाइट है। आई बात समझ में आप सभी के, आई होप आ गई होगी। तो यहाँ से हमने प्रूफ कर दिया है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मिरर के सामने खड़ा हुआ है तो उसकी के, अ, अ, उसकी पूरी, अ, फुल लेंथ की इमेज बनने के लिए हमें कितने मिरर का रिक्वायरमेंट होता है, तो जो ऑब्जेक्ट की हाइट है उससे आप उसे हाफ कर दीजिए। तो this is a very important concept of a plane mirror. और lateral inversion को भी आज हमने समझा कि कैसे लेफ्ट राइट अपीयर होता है, कैसे वर्ड्स का रिवर्सल हो जाता है, क्यों होता है, जस्ट बिकॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। तो जो जिस मिरर के जितना करीब होगा उसका रिफ्लेक्शन सबसे पहले दिखाई देगा, उसी कारण से हमें जो वर्ड्स हैं वो उल्टे नजर आते हैं। तो आई होप ये वीडियो जो है और ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपके समझ में आया है और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसे ज़रूर एक बार अगर बहुत आराम आराम से बैक कर करके थोड़ा अच्छे से समझिएगा और इसे एक बार सॉल्व करके जब तक आप नहीं देखेंगे, हो सकता है कि आप थोड़े अलग तरीके से नेमिंग करें तो आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी। तो यहाँ पर हम ख़त्म करेंगे हमारा ये जो टॉपिक था lateral inversion. और नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो Step Up Academy को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो आपको मेरे इसी वीडियो के बाद मिल जाएगा। तो हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।